हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे वित्त आयोग की। वित्त आयोग यानी Finance Commission, इसका गठन जो है भारतीय संविधान के आर्टिकल 280 के तहत भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। आर्टिकल 280 में ये कहा गया है कि राष्ट्रपति जो है वो संविधान लागू होने के दो वर्ष के भीतर एक वित्त आयोग का गठन करेंगे, जिसका कार्यकाल जो है वो पाँच वर्ष या जब तक राष्ट्रपति चाहे, कम भी हो सकता है या ज़्यादा भी हो सकता है, तब तक रहेगा। और संसद जो है वो उनकी योग्यता या नियुक्ति को लेकर कानून बना सकती है। उन्नीस सौ इक्यावन में ही जो वित्त आयोग अधिनियम बनाया गया और इसके सदस्यों की योग्यता को निर्धारित किया गया। इसमें एक अध्यक्ष होता है और चार सदस्य होते हैं। अध्यक्ष जो है वो सार्वजनिक मामलों का जानकार होना चाहिए और एक सदस्यों, इन चार सदस्यों में से एक जो सदस्य है वो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश या उसकी योग्यता रखने वाला व्यक्ति होना चाहिए। इसके अलावा जो तीन सदस्य हैं वो सार्वजनिक मामलों के जानकार हों या वित्तीय प्रबंधन, उनकी योग्यता निर्धारित की गई है। वित्त आयोग का मुख्य काम जो है वो केंद्र और राज्यों के संबंधों को परिभाषित करना है कि कितना पैसा भारत सरकार इस्तेमाल करेगी और कितना पैसा राज्यों को मिलेगा। पहला वित्त आयोग जो है उसका गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था और इसके जो अध्यक्ष थे वो के सी नियोगी थे, जिसका कार्यकाल उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक था और अब तक पंद्रह वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन 2017 में किया गया था और इसके जो अध्यक्ष हैं वो जाने माने अर्थशास्त्री एन के सिंह हैं और इसका जो कार्यकाल है वो 2020 से लेकर के 2025 तक का है। इसके अलावा किस राज्य को कितना फंड मिलेगा, जैसा आप जानते हैं कि भारत सरकार और सब राज्य सरकार की जो कमाई है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया यानी कि भारत की संचित निधि में चली जाती है और संचित निधि से कितना पैसा किस राज्य को मिलेगा और भारत सरकार कितना इस्तेमाल करेगी, इसकी जो सिफारिश है वो वित्त आयोग करता है। वित्त आयोग जो है वो राष्ट्रपति को सलाह देता है और इसके बाद वित्त आयोग की जो रिपोर्ट है वो दोनों सदनों में रखी जाती है। हालाँकि वित्त आयोग की सिफारिशें मानना केंद्र सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं है, लेकिन आमतौर पर परंपरा के मुताबिक ऐसा होता रहा है कि वित्त आयोग की सिफारिशें मानी जाती रही हैं।
इसके अलावा राज्यों में भी एक राज्य वित्त आयोग का भी प्रावधान उन्नीस सौ तिरानवे से होता रहा है, क्योंकि उन्नीस सौ तिरानवे में जो है वो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन करके ग्राम पंचायतें और नगर निकाय बना दिए गए थे। इसी वजह से राज्यों में भी जो है वो पंचायती स्तर पर जो है वो वित्तीय संबंधों की समीक्षा होती रही, इसलिए राज्य वित्त आयोग का भी गठन होता रहा है। और इसका जो संविधान में है वो 243 आई और 243 वाई में इसका जिक्र किया गया है, इसकी व्यवस्था की गई है। वित्त आयोग जो है वो एक संवैधानिक संस्था है, इसका संविधान में जिक्र है और इसके सदस्यों को जो है वो कार्यकाल से पहले भी हटाया जा सकता है और जो है केंद्र सरकार की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा ही वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। Thank you.